Hi guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट दोस्त पुनीत और आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज मैं बात करने वाला हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, दैट इज़ डेटा रिकवरी. और स्पेशली अगर आप सोनी के कैमराज यूज़ करते हो और वहाँ पे कभी डेटा करप्ट होता है या फॉर्मेट होता है कैमरा में इटसेल्फ, तो क्या वो रिकवर हो सकता है, कौन से सॉफ्टवेयर्स आप ले सकते हो रिकवरी के लिए, कौन सी सर्विसेज मार्केट में अवेलेबल है, उसके बारे में मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। मेरे से लोग बहुत बारी डेटा रिकवरी के बारे में पूछते हैं और मैं जनरली खुद से कभी डेटा रिकवर नहीं करता था। मेरे साथ अभी ये रिसेंट इंसिडेंट हुआ कि मैंने ये सिक्सटी फोर जी बी का कार्ड इमरजेंसी के केस में ना यूज़ कर लिया था मेरे शूट में और ये मेमोरी कार्ड जो है वो करप्ट हो गया। और करप्ट होने के बाद स्पेशली सोनी के कैमरा में कभी करप्ट होता है तो रिकवर होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। वो सब लोग बोलते हैं क्योंकि आप किसी भी सर्विस के पास जाओगे ना जो रिकवरी सर्विस प्रोवाइड कराता हो तो वो हमेशा आपको बोलेगा कि सोनी के मेमोरी कार्ड्स इतनी ईजिली रिकवर नहीं होते। ठीक, मेरे साथ में जब रिसेंट इंसिडेंट हुआ तो मैं काफ़ी लोगों से रिकवरी के लिए मिला because it was a very important data, but कहीं से रिकवर हो नहीं पाया। Then I found a website और अ सॉफ्टवेयर जो कि आता है टेंजर शेयर्स की तरफ से, जिसका नाम है फोर डी डिक। और ये जो सॉफ्टवेयर है one of the promising software है। As you can see on the screen, ये है फोर डी डिग। ये एक्चुअली में एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो लिटरली आपके किसी भी कार्ड को रिकवर करके दे देगा, किसी भी ड्राइव को रिकवर करके दे देगा अगर वो जो है वो करप्ट या फिर फॉर्मेट हो गई है। ठीक है, कई बार वायरस की वजह से भी करप्ट हो जाती है तो वो भी ये रिपेयर कर देता है, सॉल्व कर देता है। ठीक है, आप इसको फ्री में ट्राई आउट कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम अगर आपको ट्राई करके देखना है कि कार्ड रिकवर होता है नहीं होता। बट ये टेस्टेड एंड ट्राइड सॉफ्टवेयर है, मैंने एक्चुअली में इसे परचेज किया है। और ये जो सॉफ्टवेयर है ना ऑलमोस्ट आप देख सकते हो 2000 प्लस फाइल सपोर्ट करता है। इसमें आपके पास में अगर जेपैक हो, आपकी फाइल अगर, अ, एम पी फोर हो, एम पी थ्री हो, कोई भी फाइल हो ना, वो सब रिकवर हो जाती है। और आप देख सकते हो यहाँ पे स्पेशली मेंशन है पीसी, लैपटॉप्स, हार्ड ड्राइव्स में कौन से ब्रांड की हार्ड ड्राइव सपोर्ट करता है, एक्सटर्नल ड्राइव्स में कौन सी सपोर्ट करता है, एसएसडी कौन सी सपोर्ट करता है, SD card में कौन सा सपोर्ट करता है, कैमराज में देखो सोनी मेंशन है, यानी सोनी के कार्ड से कोई करप्टी, करप्सी होगी तो वो डेफिनेटली रिकवर हो जाएगी। और ऑफकोर्स ड्रोन व्रोन भी है तो वो भी आपका रिकवरी हो जाएगा। ठीक है, अब इसको परचेज करना है और ये कितने रुपए का, ये बहुत सस्ता है। अगर मैं इस पे करूँ बाय नाउ पे क्लिक, आप देख सकते हो इसका वन मंथ का लाइसेंस फोर्टी फाइव डॉलर्स का है, वन ईयर का फिफ्टी नाइन डॉलर का और लाइफ टाइम एटी डॉलर का। लाइफ टाइम एटी डॉलर मतलब छः हज़ार तीन सौ रुपये और फिफ्टी नाइन डॉलर मतलब चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास ये एक साल का लाइसेंस आपको पड़ता है। तो आप इन दोनों में से कोई भी एक लाइसेंस अपने ले सकते हो। आपको अनलिमिटेड 2000 प्लस फाइल की सपोर्ट मिल जाता है। आप काफ़ी अच्छे से अपने डेटा को इस सॉफ्टवेयर को थ्रू रिकवर कर लोगे। तो मैंने अभी इसको ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है मेरे लैपटॉप में और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा जो है वो, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो hard drive, S D card, crash PC अगर आपका है तो उसको भी आप रिकवर कर सकते हो। साथ साथ में आपको ये फोटो रिकवरी अगर करप्टेड फाइल है और वीडियो रिकवरी का फीचर भी प्रोवाइड कराता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने जो है मैं एक्सटर्नल यूएसबी ड्राइव लगा रखी है। ठीक है, हमें क्या रिकवर करना है उसमें से पहले मैं आपको फॉर्मेट करके दिखाता हूँ, ठीक है, ताकि आपको यकीन हो सके। तो मैं आपको फाइल्स में ले चलता हूँ। ठीक है, ये मेरा रिमूवेबल यूएसबी है। ठीक है, ठीक है, इसमें पहले हम लोग कॉपी करते हैं डेटा ताकि मैं आपको जो है वो करप्ट को कैसे हम रिकवर करते हैं वो मैं आपको दिखा सकूँ। तो मैं एआई में गया और ठीक है, डेटा रिकवरी डेमो, ये सारा डेटा सोनी के मेमोरी कार्ड कैमरा से शूट हुआ हुआ है। मैं जो है वो ला करके इसको प्राइवेट फोल्डर में क्लिप्स में यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, फिर मैं इस कार्ड को फॉर्मेट करूँगा और फिर हम इसको रिकवर करके देखेंगे। देखो ये डेटा अभी लगभग वन टी बी के वन जी बी के आसपास का डेटा है, ये मैंने यहाँ पे कॉपी कर दिया है। ठीक है, ये कॉपी हो गया यहाँ पे कार्ड। अब मैं आपको <clears throat> वापस ले चलता हूँ कार्ड के ऊपर। ठीक है, ये रहा कार्ड, रिमूवेबल डिस्क। यहाँ पे मेरे पास आता है फॉर्मेट का ऑप्शन, हम इसको करेंगे फॉर्मेट। ठीक है, ये कार्ड हमारा फॉर्मेट हो गया, फॉर्मेट कंप्लीटेड। अब मैं जाऊँगा सॉफ्टवेयर में, इस सॉफ्टवेयर को हम लोग रीस्टार्ट करते हैं एक बारी। Want to exit, yes, यहाँ से हमने इसको रीस्टार्ट किया। सॉफ्टवेयर हमारे सामने <clears throat> जो है वो ओपन हो रहा है। सॉफ्टवेयर हमारे सामने ओपन हो गया और ये पूरा खाली है एज यू कैन सी. ठीक है, अब हम स्कैन करेंगे इसको। हमें क्या रिकवर करना है, वीडियो हमको चाहिए, फोटो और वीडियो, हमें यही दो चीज़ें चाहिए। Scan file and recover, next next. ठीक है, ये रिकवरी करना इसने स्टार्ट भी कर दिया। एज यू कैन सी इसने फिफ्टी सिक्सटी एट फाइल ऑलरेडी इसने फाउंड कर लिया। ठीक है, अंडू, रिकवर। ठीक है, तो हमने ये फाइल पाथ क्लिप, हमको फाइल पाथ क्लिप से ही चाहिए रिकवरी। ठीक है, ये रिकवरी कर दी। ठीक है, रिकवरी कहाँ जाएगी, डेस्कटॉप पे हम लोग इस रिकवरी को एआई वाले योगेश वाले फोल्डर में या एआई वाले फोल्डर में सेव कर लेते हैं। ठीक है, रिकवर एंड रिपेयर दोनों करना है आपको। अगर करप्टेड है तो रिकवर भी हो जाएगा और रिपेयर भी हो जाएगा। ठीक है, और ये रिकवर होना यहाँ पे आपके सामने स्टार्ट हो गया। और मैं आपको फोल्डर में ले जाऊँ, एआई फोल्डर में हमने किया था। ठीक है, ये फोल्डर बन गया और यहाँ पे आप देखोगे फाइल पाथ क्लिप्स, आप देखो यहाँ पे फोटो की रिकवरी होना स्टार्ट हो गई। मैंने आपके सामने इसको फॉर्मेट किया था रियल में और उसके बाद मैं आपके सामने देखो यहाँ पे ये वीडियोस भी रिकवर होना स्टार्ट हो गए। तो ये सोनी के कैमरा से एफ एक्स थ्री से शूट हुई हुई क्लिप्स है जो आपके सामने अभी यहाँ पे धीरे धीरे करके रिकवर हो रही है। और जो सॉफ्टवेयर है यहाँ पे आपके सामने अभी फिफ्टीन परसेंट रिकवर कर चुका है डेटा को। लिटरली देखो ए आर डब्ल्यू फाइल्स भी रिकवर कर दी है इसने। ए आर डब्ल्यू यानी रॉ फाइल होती है ना, वो भी इसने मेरे ए सेवन आर फाइव की जो ए आर डब्ल्यू फाइल है वो भी इसने यहाँ पे आप देख सकते हो रिकवर कर दिया है। ठीक है, जूम करके देखिए हम पूरा डेटा इस यहाँ पे हमें शॉर्ट का देखने को मिलता है। तो कोई कोई इवन क्वालिटी भी रिड्यूस नहीं हुई है। हमने अभी आपके सामने एक्चुअली में मैंने इसे फॉर्मेट करके और आपके सामने मैंने Recovery चलाई है। इस सॉफ्टवेयर को मैं 110% रिकमेंड कर सकता हूँ आप लोगों को, अगर आपको डेटा Recovery खुद से करनी है। एंड डेटा Recovery ऑफकोर्स आपके सिस्टम के परफॉर्मेंस पे भी डिपेंड करती है, आपका सिस्टम कितना बढ़िया से परफॉर्म करता है उसके बेस में उतनी स्पीड से ये जो है आपकी Recovery करके दे देगा डेटा की। इसके साथ साथ में जो मेरी मास्टर लट्स है एस लॉक के लिए जो मैं यूज़ करता हूँ उसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, जाना है W world on hand dot com पे और यहाँ पे आपको जो है मेरी मास्टर लट्स जो एस लॉक के लिए मैंने डिज़ाइन की हुई है, प्लस मेरा वीडियोग्राफी का जो कोर्स है वो चल रहा है, उसको भी आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। लिंक जो है मैंने सब डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप किए हुए हैं, तो जाके जरूर चेकआउट करें। Thank you so much guys for watching this video. Stay tuned guys and keep shooting.